हेलो स्टूडेंट, आप सब कैसे हैं? मुझे आशा है कि आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। आज के इस वीडियो में हम लोग वास्तविक संख्या अध्याय एक का प्रश्नावली 1.3 का क्वेश्चन नंबर वन का सलूशन करेंगे इस वीडियो में। और ये चैप्टर जैसे ही ख़त्म होगा तो इससे जितने भी रिलेटेड एग्जाम में आपका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा जाता है उसका भी हम लोग क्वेश्चन पूरा कराएंगे। ठीक है, चलिए यहाँ पे सबसे पहले हम लोग पहला क्वेश्चन का सॉल्यूशन करने के लिए पहला क्वेश्चन यहाँ पे देखते हैं क्या लिखा है। लिखा है कि सिद्ध कीजिए कि रूट फाइव एक अपरिमेय संख्या है। तो इसको हम लोग को सिद्ध करना है यानी प्रूफ करना है। तो हम लोग चलिए इसके देखते हुए आगे बढ़ते हैं और इसका सॉल्यूशन करते हैं। चलिए अब जो है यहाँ पे उस क्वेश्चन को लिख लिए हैं, सिद्ध कीजिए कि रूट फाइव एक अपरिमेय संख्या है। तो यहाँ से हम लोग हल करेंगे। तो हल करने समय हम लोग सबसे पहले क्या लिखेंगे, मानना पड़ेगा। क्या मानना पड़ेगा, माना कि रूट फाइव, जैसे यहाँ पे अपरिमेय लिखा है तो इसका उल्टा मानेंगे। उल्टा क्या होगा, परिमेय। माना कि रूट फाइव एक परिमेय संख्या है, एक परिमेय परिमेय संख्या है। हम लोग क्या करेंगे, उल्टा मानेंगे। तब रूट, तब क्या होगा, रूट फाइव बराबर पी बट्टा क्यू, क्योंकि परिमेय संख्या क्या होता है, पी बट्टा क्यू के रूप में होता है। ठीक है, तो इसीलिए लिखे हैं यहाँ पे तब रूट फाइव पी बट्टा क्यू, क्योंकि परिमेय के बराबर है तो परिमेय यहाँ पे माने हैं, इसलिए पी बट्टा क्यू के रूप में लिखना पड़ा। और फिर यहाँ पे ऐसे लिख देंगे कंडीशन इसका, जहाँ पी और क्यू पूर्णांक है, पूर्णांक है तथा क्यू बराबर नॉट जीरो, क्यू कभी भी नौ जीरो के बराबर नहीं हो, होगा, इसलिए यहाँ पे लिखा है क्यू बराबर नॉट जीरो। अब जो पी बट्टा क्यू के रूप में लिखे हैं तो यहाँ हम लोग इसी को लिखेंगे, फाइव को रूट फाइव है और नीचे अपने से एक बट्टा दे देंगे, क्योंकि पी बट्टा क्यू के रूप में ये भी हो जाएगा, तो ये पी बट्टा क्यू ये भी हो गया। ठीक है, अब यहाँ क्या करेंगे, यहाँ पे वर्ग करेंगे, तो लिख देना होगा यहाँ पे दोनों दोनों तरफ वर्ग करने पर, क्या करने पर, वर्ग करने पर, करने पर, वर्ग करने पर। अब क्या लिखेंगे, जब दोनों तरफ वर्ग होगा यानी पाँच बट्टा ये रूट फाइव है, रूट फाइव यहाँ लिख लिए हैं, रूट फाइव बट्टा क्या है वन, तो वन इसका वर्ग करना है तो इसी को वर्ग कर देंगे यानी स्क्वायर, फिर बराबर है तो बराबर दोनों तरफ लिखे हैं तो दोनों तरफ लिखेंगे पी बट्टा क्यू, तो इसको भी वर्ग करना है तो इसको भी वर्ग कर देंगे, ठीक है। उसके बाद इसको वर्ग करेंगे तो क्या होगा, जैसे ही इसको वर्ग करेंगे तो रूट जो है स्क्वायर से रूट हट जाता है और वन पर स्क्वायर रहेगा, यानी स्क्वायर से रूट हट जाएगा तो केवल पाँच बच गया, और यहाँ पे वन का स्क्वायर करेंगे तो वन होगा, ठीक है। फिर इधर बराबर है तो बराबर पी तो है स्क्वायर है तो पी का स्क्वायर हो जाएगा और क्यू है तो क्यू का स्क्वायर हो जाएगा। अब इसको हम लोग को करना है कोरस्पॉन्डिंग यानी तिरछा तिरछी गुणा करेंगे, इससे इसमें गुणा कर देंगे और इससे इसमें गुणा कर देंगे, ठीक है। तिरछा तिरछी गुणा करेंगे तो यहाँ पे गुणा कर लेते हैं तिरछा तिरछी, तो यहाँ पे P से वन में गुणा करेंगे तो क्या होगा P स्क्वायर, और फिर बराबर है तो बराबर, और ये फाइव से Q में गुणा करेंगे तो क्या हो जाएगा फाइव क्यू स्क्वायर, ठीक है। अब जो है इस P को हम लोग दो भागों में लिख सकते हैं, क्योंकि P है तो P में P से गुणा करेंगे तो क्या हो जाएगा P स्क्वायर हो जाएगा, तो ऐसे भी लिख सकते हैं। तो यहाँ पे क्या लिख दिए, ये हो गया फाइव, अब यहाँ पे हम लिख देंगे रू फाइव क्यू स्क्वायर, ठीक है, ये जैसा है वैसा। अब इस P में से गुणा में है तो उधर एक को भेज देंगे, ये P रह गया, और उधर एक P को भेजे तो यहाँ पे तो पहले से फाइव क्यू स्क्वायर है और ये P गुणा में था, इधर आया तो भाग में हो गया। बस यहीं तक आपको पता चल ही जाएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे जो ये P बचा है ये क्या है, ये है आपका पूर्ण संख्या। यहाँ लिख देंगे, यहाँ पूर्ण संख्या, इस बराबर के इस साइड पूर्ण संख्या है और बराबर में इस साइड ये जो है ये पूरा ये आपका आ गया भिन्न संख्या, क्योंकि बट्टा में है तो यहाँ पे लिख देंगे भिन्न संख्या, भिन्न संख्या है, भिन्न संख्या है जो कि संभव नहीं है। क्या है जी, जो कि, जो कि संभव नहीं है, संभव नहीं है, ये संभव नहीं है। ठीक है, अब ये संभव नहीं है तो क्या होगा, इसी प्रकार हमारा मानना, यानी इस प्रकार, इस प्रकार हमारा मानना गलत हुआ। क्या हुआ? गलत हुआ कि रूट फाइव एक परिमेय संख्या है, कि रूट फाइव एक परिमेय संख्या है, परिमेय संख्या है। ठीक है, परिमेय संख्या है। अतः इसे हम लोग लिखेंगे यहाँ पे, और अतः, अतः तो जब ये गलत हो गया तो हम लोग क्या कहेंगे, यहाँ लिखेंगे अतः रूट फाइव एक, रूट फाइव एक अपरिमेय संख्या है, अपरिमेय संख्या है। क्यों? क्योंकि यहाँ आप कंडीशन को समझ लिए हैं कि यह पूर्ण संख्या है, ये पूर्ण संख्या है और ये क्या हो गया, भिन्न संख्या, जो कि संभव नहीं है कि इस प्रकार हमारा मानना क्या हुआ, गलत हुआ, ये संभव नहीं है, तो इसलिए हमारा मानना क्या हो गया, गलत हो गया कि रूट, रूट फाइव एक परिमेय संख्या। जब गलत हो जाएगा तो फिर क्या है, इसका मतलब है कि ये सही है कि रूट फाइव एक अपरिमेय संख्या है। इस तरह से प्रूव्ड हो गया, P R O V E D proved हो गया। ये क्वेश्चन आपका प्रूव्ड हो गया और क्वेश्चन आपका हंड्रेड परसेंट हो गया। यदि वीडियो आपको पसंद आया है और समझ में आया है तो लाइक ज़रूर कीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।